वाल का मेन प्रावल्म होता है इन से यह open है आश हम बात करेंगे जो अबीठ में यहां में लगा अबर किया होता है सब्सक्राइब करेंगा अब इसके बाATORопर लगे नहीं समझेंगे तो इसलिए वीडियो बहूत में राटना वाल है सब्सक्राइब करें और आपके दिल में मन में कुछ कोश्चन हो इसके रिलेटेड या कोई भी एची चिलर से रिलेटेड चाहे वह ट्रेन का हो यौर का हो कैरियर का हो कोई सभी हो या पैके जैसी हो तो भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं मैं हमेशा कोशिश करता हूँ आप लोग के कमेंट पर आंसर करने का नहीं तो उसके ओपर वीडियो बनाने का तो आज मैं शुरू करता हूँ आप वो बताना कि यह जो आप रलीव बाल्ब देख रहे हैं यह वैसे ट्रेन का चिलर है और यह जो कंप्रेसर है यह रेसी लोग कर रहे हैं तो उसमें भी इसका बहुत बड़ा रोल है कई बार यह खराब होता है हम लोग इसको कैसे चेक करें यह खराब है अच्छा है तो मेरे पास पुराना भी एक नया भी आपको दोरोचीश समझा दूगा यह जैसे हमारा जो कंप्रेसर है इसमें हमने कर दिया कर रहे हैं इसके अंदर जो कई बर क्या होता है योर्टा कि अबकर लेकिन यह पे जो देख रहे हैं इसके अंनर यह ताइट होता है को रिफ यह आप लोग देख रहे हैं यहां से से ओपन हो जाता है इसका प्रेशर हाई हो जाएगा इसका प्रेशर अगर तरी से उपर जाएगा तो उसमें क्या करगा फिर यह क्योंकि बरदास्ट नहीं करता है पाद में यह तरह का सेफटी डिवाइस कंपरिसर के लिए है किसी भी एच्वी सिस्टम में भी कभी लगा हुआ होता है तो इसके अगर आपका इधर भी ठंडा नहीं हो रहा है नॉर्मल है हीट है तो से मालंग जलता ही हमारे जो वह उपन हो गया है इसको हमेशा अब लोग ओर लिंग के टेम में खोल के देख लिया करें वैसे ही इतना खराब नहीं हम लोग नया लेकर किया है है अब लोग नया च को दिखा देता हूं लेया से यह देग Azure रीट इसको कर देंगे यह तो है स्टरीके से लिगा देना चाहिए चृक कर लें ना चैए यह कई बार होता उता है इसके कारण हमारा कंपरिसर बार बार सबढ़ हमको कॉलना पड़ता है या कभी बंद भी रहेगा तो हम लोगों को हमेशा ध्यान में रखना है और कहीं पर लिखा हुआ है तो आप लोगों क्या है और कहां पी यूज होता है हर तुरह के कंप्रेसर में लगा हुआ आपको जरू मिलेगा तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल नोटिफ